क्या Budget 2023 से आम आदमी को फायदा हुआ है? वो कौन सा सेक्टर है जिसमें आपको निवेश करना चाहिए? न्यू टैक्स रिजीम ऑप्ट करें या ओल्ड टैक्स रिजीम, कौन सा बेहतर है आपके लिए? बजट से रिलेटेड और भी ऐसे सवालों के जवाब जानेंगे आज की इस वीडियो में। हेलो नमस्कार, welcome to the brand new video. मैं हूं Amit Rathi, आपका अपना सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर। तो चलिए Budget 2023 को डिकोड करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम सबके फेवरेट टॉपिक यानी पर्सनल इनकम टैक्स के बारे में। इसमें सबसे बड़ा चेंज ये हुआ है कि 7 लाख तक इनकम पर अब आपको टैक्स नहीं देना है, पर यह सिर्फ नए टैक्स रिजीम ऑप्ट करने पर ही लागू होगा। ओल्ड टैक्स रिजीम में ये लिमिट अभी भी 5 लाख ही है। बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट 2.5 लाख से बढ़ाकर 3 लाख कर दी गई है। ये भी नए टैक्स रिजीम के लिए है, यानी 3 लाख तक की इनकम पर आपको IT return file करना जरूरी नहीं है। पर कंफ्यूजन तो यहां है कि जब बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट 3 लाख की है तो 7 लाख की इनकम पर जीरो टैक्स कैसे? नए स्लैब रेट कुछ इस तरह से है। इसके हिसाब से 3 लाख पर कोई टैक्स नहीं आएगा। नेक्स्ट 3 लाख यानी 6 लाख तक 15,000 का टैक्स आएगा और बाकी 1 लाख पर 10% का टैक्स लगेगा। यानी टोटल अगर हम करें तो 7 लाख पर 25,000 का टैक्स आएगा। अब आप इसमें एग्जेम्पशन वाला सेक्शन 87A लगा दीजिए तो ये 25,000 जो है वो एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। तो हो गए ना 7 लाख पर जीरो इनकम टैक्स। ये रिबेट 1 अप्रैल 2024 से एप्लीकेबल होगा। नेक्स्ट बड़ी खबर उनके लिए जिनका बिजनेस है या वो किसी प्रोफेशनल में इंगेज है। प्रिजम्पटिव टैक्सेशन, जिसे चूज करने पर बिजनेस अपने टर्नओवर का 8% ही टैक्स पे करते हैं। अगर आपने कैश में सेल्स नहीं किया है तो 6% पर ही टैक्स पे करना होता है। पहले इस स्कीम को ऑप्ट करने की टर्नओवर जो लिमिट थी वो 2 करोड़ थी, पर अब इसे बढ़ाकर 3 करोड़ कर दिया गया। सिमिलरली प्रोफेशनल्स भी प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में अपने टोटल रिसिप्ट्स का 50% पर टैक्स पे कर सकते हैं। पहले प्रोफेशनल इसे तभी ऑप्ट कर सकते थे जब उनकी ग्रॉस रिसिप्ट 50 लाख की थी, पर अब इसे भी बढ़ाकर 75 लाख कर दिया गया है। पर ध्यान रहे दोनों ही केसेस में कैश रिसिप्ट 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए और ये 1 अप्रैल 2024 से एप्लीकेबल होगा। हाईएस्ट सरचार्ज रेट को भी 37% से कम कर कर 25% कर दिया गया है। सेक्शन 54 एंड सेक्शन 54F, जिसमें कैपिटल गेन से रेसिडेंशियल हाउस खरीदने पर जो एग्जेम्पशन मिलता था, अब उन सेक्शन की मैक्सिमम डिडक्शन लिमिट 10 करोड़ तक कर दी गई है। अब बात करते हैं इंश्योरेंस सेक्टर को। बजट का सबसे ज्यादा इफेक्ट इंश्योरेंस सेक्टर पर पड़ा है, क्योंकि अब साल भर में 5 लाख से ज्यादा लाइफ इंश्योरेंस पे करने पर जो मैच्योरिटी मिलेगा वो अब टैक्सेबल होगा। पर हाँ, ये उन्हीं पॉलिसीज पर लागू होता है जिन्हें आप 1 अप्रैल 2023 या उसके बाद खरीदेंगे। तो अभी कुछ टाइम है, अगर आप ट्रेडिशनल इंश्योरेंस पॉलिसी 5 लाख या उससे ज्यादा का खरीदना चाहते हैं जिसकी मैच्योरिटी आपको टैक्स फ्री चाहिए, तो 31 मार्च 2023 के पहले खरीद लीजिए। पर ध्यान रहे जो डेथ प्रोसीड्स हमें मिलती है उन पर कोई टैक्स नहीं है और ये यूलिप्स पर भी एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि यूलिप के लिए ये लिमिट 2.5 लाख की ऑलरेडी कर दी गई है।
नए टैक्स रिजीम को डिफॉल्ट टैक्स रिजीम बना दिया गया है, मतलब अगर आप खुद सेलेक्ट नहीं करते हैं तो बाय डिफॉल्ट नया टैक्स रिजीम आपके लिए एप्लीकेबल होगा। तो ये तो हो गए डायरेक्ट टैक्स प्रपोजल के बारे में। तो चलिए जानते हैं इनडायरेक्ट टैक्स प्रपोजल के बारे में, जिससे हमें यह पता चलेगा कि क्या हमारे लिए सस्ता हुआ है और क्या हमारे लिए महंगा हुआ है। तो सस्ता हुआ है मोबाइल फोन के camera lens, lab grown diamonds, copper scrap, compounded rubber, और वहीं गोल्ड के jewellery, silver imported cars, imported EVs, imported toys and bicycles अब आपके लिए महंगे हो जाएंगे। क्लियरली यहाँ गवर्नमेंट गोल्ड एंड सिल्वर के कंजम्पशन को कम करना चाहती है और इंडिया में कार्स, टॉयज एंड ईवी के मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करना चाहती है। तो चलिए बात करते हैं सेक्टर्स की। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर को बूस्ट करने के लिए 10 लाख करोड़ इन्वेस्ट किए जाएंगे, जो कि 33.4% ज्यादा है। स्टेट गवर्नमेंट को 50 साल तक का इंटरेस्ट फ्री लोन भी कंटिन्यू किया जाएगा। साथ ही रेलवेज को इंप्रूव करने के लिए 2.4 लाख करोड़ इन्वेस्ट किया जाएगा, जो कि अभी तक का हाईएस्ट है। अगर हम सेक्टर वाइज बजट एलोकेशन देखें तो सबसे ज्यादा एलोकेशन डिफेंस सेक्टर में किया गया है, जो कि 5.94 लाख करोड़ का है। और दूसरा सेक्टर है ट्रांसपोर्ट सेक्टर, जहां भी बड़ा एलोकेशन किया गया है। नेक्स्ट, इस बजट में ग्रीन एनर्जी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी काफी फोकस किया गया। अब ग्रीन मोबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए लिथियम आयन बैटरीज का यूज करना पड़ेगा और इन बैटरीज को मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए जो मशीनरी इंपोर्ट की जाएगी उस पर इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी गई है। एग्रीकल्चर सेक्टर में फर्टिलाइजर्स और केमिकल का यूज कम करने के लिए पीएम प्रणाम लॉन्च किया गया है और अब 500 new waste to wealth plants भी बनाए जाएंगे। भारत के यूथ इंपावरमेंट के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 लॉन्च किया गया है, जिसमें न्यू एजेस कोर्सेज जैसे coding, robotics, artificial intelligence, 3D printing, drone जैसे फील्ड में यूथ को एडुकेट किया जाएगा। तो ये थी मेरी एनालिसिस Budget 2023 के बारे में। I hope आपको मेरी ये एनालिसिस पसंद आई होगी। आप इस बजट से कितना खुश हैं, आपकी लाइफ में ऐसा क्या चेंज आने वाला है, ये हमें कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with new investment knowledge and strategy के साथ। तब तक इस वीडियो को देखने के लिए हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, इन्वेस्ट करें, खुश रहे।